Good afternoon dear students ये है हमारी हिंदी की ग्रामर बुक नवतरंग हिंदी व्याकरण। कौन सी क्लास की? थर्ड क्लास की। तो हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था? PARYAYVACHI शब्द। और PARYAYVACHI शब्द कौन से होते हैं? जिनके समान अर्थ हों या एक जैसे अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को भी हम क्या कहते हैं? PARYAYVACHI शब्द। तो मैंने आपको दो दिन हाफ हाफ करके दिए थे, PARYAYVACHI शब्द लिखने दिए थे। एक दिन पक्षी तक लिखे, एक दिन हमने कहाँ तक लिखे? वनराज या शेर तक लिखे। आज हम क्या करेंगे? मुझे उम्मीद है कि आपने तीन चार दिन आपको जो मिले हैं थर्सडे से लेके संडे तक, आपने ये अच्छे से लर्न किए होंगे। तो अब हम ये बैक एक्सरसाइज करते हैं। अगर आपने लर्न कर लिए हैं तो बैक एक्सरसाइज तो आपके लिए बहुत आसान है, पर अगर आपने लर्न नहीं किए हैं तो समझ लीजिए गड़बड़ है। आपको पहले लर्न करनी है, उसके बाद एक्सरसाइज को फिल करना है, ठीक है ना। तो चलो करते हैं और देखते हैं किसको कितना याद है। फर्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए चित्रों को देखकर उनके दो दो PARYAYVACHI शब्द लिखिए। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है? कोई चित्र दिया हुआ है और जो भी चित्र है उसके दो PARYAYVACHI शब्द लिखने हैं। तो सबसे पहले क्या दिखाई दिया हमें? हम इसको देखते ही बोलेंगे ये तो क्या है, कमल है। पर हम यहाँ कमल नहीं लिखेंगे क्योंकि कमल तो हमें पहले से याद है, तो हम यहाँ कमल के अलावा लिखेंगे कोई दूसरा नाम। तो दूसरा नाम इसका क्या था? एक तो था नीरज, तो हम लिख देंगे नीरज, नीरज। इसके अलावा और क्या बोलते हैं हम? इसको पंकज भी बोलते हैं। तो प ऊपर बिंदी क और ज, क्या बना? पंकज। तो देखो है ना इंटरेस्टिंग, जो याद है हमें हम वो नहीं लिखेंगे, जो हमें याद नहीं है या जो हमने नया सीखा है हम वो लिखेंगे, ठीक है। दूसरा देखते हैं, ये क्या है? आंख। तो आंख को हम और क्या बोलते हैं? हम आंख ना लिख के वो लिखेंगे। तो हमने एक नया वर्ड क्या सीखा? लोचन सीखा। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे लोचन, लोचन, ठीक है। तो एक तो हमने क्या सीख लिया? लोचन। और इसके अलावा दूसरा हमने क्या देखा? नेत्र को क्या बोलते हैं? नयन भी तो बोलते हैं। आंख, नेत्र, नयन, लोचन बहुत सारे हैं, पर हमने जो नए नए सीखे हैं हम वो देखते हैं। तो सबसे नया तो हमने लोचन और नयन नेत्र दोनों बराबर से होंगे, आपने सुने होंगे पहले, ठीक है। अगले पे चलते हैं, ये क्या है? देखने में तो ये शेर जैसा दिख रहा है, शेर ही है, पर हम शेर तो नहीं लिखेंगे, हम तो कुछ और लिखेंगे। सिंह भी हमने सुना हुआ है, इसीलिए हम वो भी नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो हम क्या लिखने वाले हैं इसके अलावा जो हमने अभी सीखे हैं? एक तो हमने सीखा था मृगराज, मृगराज भी तो हम किसको बोलते हैं मृगराज? सिंह को या शेर को बोलते हैं। तो एक तो हो गया मृगराज। दूसरा जो वन का राजा कौन होता है? वनराज। तो दूसरा हो गया वनराज। कार्टून में भी सुना होगा ना, वनराज बोलते हैं शेर को। तो दो कौन से कौन से हो गए? मृगराज और वनराज। किसके पर्यायवाची शब्द हैं? शेर के। ठीक है, आगे चलते हैं। ये सुंदर सा क्या दिखाई दे रहा है? घर दिख रहा है। अब घर को क्या बोलते हैं? घर को हम बोलते हैं भवन। तो एक तो लिख देंगे भ व न, भवन। और दूसरा हम इसको सदन भी बोल सकते हैं, तो स द न, सदन। हो गए दो। अगला क्या है? पक्षी या और क्या बोलते हैं इसे? पक्षी बोल सकते हैं या खग बोल सकते हैं, है ना? तो एक तो हम लिख देंगे खग, ठीक है। खग जैसा ही एक और नाम हमने सीखा, विहग। वि ह ग, विहग। खग, विहग, पक्षी, पंछी भी बोलते हैं, पर पंछी भी हम सुनते हैं। तो हमें तो नए शब्द याद करने हैं, ऐसे पर्यायवाची शब्द याद करने हैं जो हमने पहले नहीं किए हैं, ताकि हमें वो याद रहे। इसीलिए हम पक्षी या पंछी ना लिख के क्या लिखेंगे? खग और विहग, ठीक है। आगे चलते हैं। ये क्या है? इसको तो हम रोज रात को देखते हैं। कौन है? चंदा मामा बोलते हैं या चाँद बोलते हैं, है ना? तो इसके अलावा और क्या बोलते हैं इसे? शशि। तो हमने लिखा शशि और दूसरा राकेश, ठीक है। तो एक तो हुआ चाँद या चंदा जिसको हम बोलते हैं, या चंद्रमा भी बोलते हैं। तो ये तो हमने सुने ही होंगे, है ना? सबने सुने, ऐसा तो कोई बच्चा नहीं है जिसने नहीं सुना। बचपन से हम देखते आ रहे हैं और सुनते आ रहे हैं। तो हम वो सीखेंगे जो हमने पहले नहीं सीखा। जो हमें आता है वो तो अच्छी बात है, और जो नहीं आता वो हम अभी सीख लेंगे, ठीक है। तो चाँद को क्या क्या बोलेंगे? शशि और राकेश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, सही पर्यायवाची शब्द पर गोला लगाइए। तो जो सही पर्यायवाची शब्द है उस पे हमें क्या करना है? गोला लगाना है। तो देखेंगे, पहला है पुष्प। अब पुष्प को हम पादप बोलते हैं, पवन बोलते हैं या सुमन बोलते हैं। मुझे जहां तक याद है मैं पुष्प को क्या बोलती हूँ? मैं तो सुमन ही जानती हूँ। पुष्प को सुमन बोलते हैं, तो मैंने सुमन पे गोला लगा दिया। अगला शब्द है अग्नि। अग्नि का पर्यायवाची क्या है? खग, पावक या रजनी? तो अग्नि का पर्यायवाची शब्द है पावक तो पावक पे गोला लगा देंगे। अगला शब्द है पृथ्वी। पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द क्या है? शशि, जलद, धरती। तो पृथ्वी किससे रिलेटेड है? पृथ्वी को हम और किस नाम से जानते हैं? धरती के नाम से जानते हैं। तो हमने धरती पे गोला लगा दिया। उसके बाद मित्र। मित्र का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? नीरज, विहग या सखा। तो मित्र को हम क्या बोलते हैं? सखा भी बोलते हैं। तो हमने सखा पे गोला लगाया। अब है गाय। गाय को हम किस नाम से जानते हैं? धेनु, वनराज या नरेश। तो हम गाय को किस नाम से जानते हैं? धेनु के नाम से जानते हैं। तो हम धेनु धेनु पे गोला लगाएँगे। अगला है समुद्र। समुद्र को हम भुजंग बोलते हैं, नरेश बोलते हैं या सिंधु बोलते हैं। तो समुद्र को हम क्या बोलते हैं? सिंधु। तो हम सिंधु पे गोला लगाएँगे। आगे चलते हैं प्रश्न संख्या तीन पे। क्या है? मिलान कीजिए, यानी कि अब हमें क्या करना है? मिलना, मिलाना है दोनों शब्दों को। कैसे मिलाएँगे? देखते हैं। अब सांप दिया है और हमें क्या ढूंढना होगा? जब हम पर्यायवाची शब्द पढ़ रहे हैं तो हम पर्यायवाची शब्द ढूंढेंगे। तो सांप का पर्यायवाची हमने क्या ढूंढा था? इनमें से देखेंगे। ध्वज, समीर, भुजंग, रात्रि या जलधर। तो सांप का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? भुजंग हो जाएगा। मैं यहाँ पे दोनों तरीके से लिख देती हूँ, ठीक है? तो सांप का पर्यायवाची शब्द क्या हो गया? भुजंग हो गया। अगला देखते हैं, झंडा। तो झंडे को हम और क्या बोलते हैं? ध्वज, समीर, रात्रि या जलधर। तो झंडे को हम क्या बोलते हैं? ध्वज बोलते हैं। तो झंडे को हमने किससे मिला दिया? ध्वज से मिला दिया। तो इसके साथ ही हम क्या लिख देते हैं? नंबर टू मार्क कर देते हैं इसे। आगे है रात। रात को हम क्या बोलते हैं? समीर, रात्रि या जलधर। तो हम रात को रात्रि भी तो बोलते हैं। तो मैंने रात को रात्रि से मिला दिया और इसको नंबर कर दिया थ्री। इसके बाद देखते हैं बादल। बादल क्या होता है? समीर या जलधर। तो बादल किससे रिलेटेड हो जाएगा? जलधर से रिलेटेड हो जाएगा, है ना? तो इसको हमने मिलाया फोर के साथ और ये ऐसे, ठीक है? अब वायु वायु क्या होती है? वायु क्या बचा? समीर। समीर ही हमने याद किया है तो वायु के साथ हो गया समीर और ये नंबर दिया इसको फाइव, ठीक है? तो देखे, देखा आपने जब हमने पहले से याद किया हो तो कितना आसान हो जाता है Back Exercise को सॉल्व करना। इसीलिए मैं आपको बार बार बोलती हूँ कि पहले पाठ को अच्छे से पढ़िए। जब पाठ ही पूरा याद होगा तो Back Exercise कहाँ से आएगी? वो भी तो पाठ में से ही है, वो तो अपने आप ही याद हो जाएगी आपको। इसीलिए पहले पाठ पढ़ते हैं, उसके बाद हम आगे का काम करते हैं।
फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। खाली स्थान में मोटे छपे शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए। तो अब यहाँ पे खाली स्थान दिख रहे हैं, जो ब्लैंक दिया हुआ है आपको, उसके अंदर क्या लिखना है? जहाँ मोटे शब्द दिए हुए हैं, उनके ही पर्यायवाची लिखने हैं। तो अब देखो क्या सेंटेंस है। सूर्य निकला, दिन हो गया, डैश छिपा, रात हो गई। अब सूर्य निकला और सूर्य ही छिपा है, पर हम यहाँ सूर्य नहीं लिखेंगे, हम सूर्य का क्या लिखेंगे? पर्यायवाची लिखेंगे। तो सूर्य का पर्यायवाची क्या हो जाएगा? सूरज। हमने पढ़ा ज़रूर था, पर हम यहाँ नहीं लिखेंगे, हम तो वो लिखेंगे जो हमें नहीं पता। तो हमें नया क्या था? एक था दिनकर, और हमें एक ही लिखना है, तो हम एक लिखते हैं दिन कर। क्या बन गया? दिनकर। ठीक है, तो ये हुआ सूर्य का पर्यायवाची। अगला देखते हैं, माँ के नयन भर आए, पुत्र के डैश भी भीग गए। तो अब नयन, नयन क्या होता है? नेत्र या आँख। पर हम आँख तो नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे? नेत्र, क्योंकि लोचन हम पहले याद कर चुके हैं, तो इसलिए लोचन तो हमने वहाँ से याद कर लिया, आँख हमने कर याद है ही हमें, नयन यहाँ दिया हुआ है, तो बचा क्या? नेत्र। तो हम यहाँ पे लिखेंगे नेत्र। ठीक है, अगला देखते हैं, एक सांप निकला, वह पाँच फुट लंबा सांप था। ठीक है ना, पर सांप को हम और क्या बोल सकते हैं? नाग बोल सकते हैं। तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे? नाग। देखो जो ये मोटे छपे शब्द दिए गए हैं, हम इन्हीं के पर्यायवाची शब्द लिख रहे हैं, कुछ नया नहीं कर रहे अपनी तरफ से। तो जिसको पर्यायवाची शब्द याद है वो लिख लेगा। पर एक बात और है कि देखो जिसको ज्यादा याद होंगे वो ज्यादा से ज्यादा लिखेगा। अगर मान लो यहाँ सूर्य ना लिख ना आता और दिन कर आ जाता और आपने दिन कर पढ़ा ही ना होता, तो आपको कैसे पता लगता कि यहाँ क्या आएगा, है ना, कि ये किस चीज की बात कर रहा है। इसीलिए जितना ज्यादा पढ़ेंगे उतना ही आपको आपका दिमाग विकसित होगा। अगला देखते हैं, हिमालय ऊँचा पर्वत है जबकि अरावली डैश की ऊंचाई कम है। अरावली भी तो पर्वत ही है, है ना। तो हमने ये सोशल स्टडीज में पढ़ा है। देखो अरावली पहाड़ियां कहाँ आती हैं? हिमालय में आती हैं। और हिमालय हमने क्या पढ़ा था, क्या है Himalaya? The great Indian mountain range हमने पढ़ा था ना, जब इंडिया का physical division chapter number four पढ़ा था सोशल स्टडीज का, वहां देखा था। तो देखो सारे सब्जेक्ट कैसे आपस में इंटरलिंक है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अगर एक पढ़ते हैं तो हमें दूसरे का भी ज्ञान अपने आप ही हो जाता है। तो अब देखेंगे पर्वत को हम क्या बोल सकते हैं। पर्वत को हम गिरी बोल सकते हैं या नग बोल सकते हैं। तो अरावली गिरी थोड़ा जचेगा नहीं, हम क्या लिख लेते हैं? नग लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है ना? तो हिमालय ऊँचा पर्वत है, जबकि अरावली नग की ऊंचाई कम है। तो नग क्या है? पहाड़ या पर्वत या गिरी, ठीक है? कुछ भी लिख सकते हैं। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? सही शब्द छांट कर खाली स्थान भरिए। तो यहाँ पे कुछ शब्द दिए हैं, इन्हीं से हमें इनको भरना है। पहला है, माँ का पर्यायवाची शब्द डैश भी है। माँ का पर्यायवाची क्या है? माँ को और हम क्या बोलते हैं? हम जननी बोलते हैं। तो माँ के जगह हम क्या लिखेंगे? जननी, जननी। माँ का पर्यायवाची क्या है? जननी। भगवान को डैश भी कहते हैं। भगवान को हम क्या कहते हैं? ईश्वर कहते हैं। साफ़ दिखाई दे रहा है। तो भगवान के स्थान पे हमने क्या लिखा? ईश्वर, ईश्वर। अगला देखते हैं। मनुष्य और डैश पर्यायवाची हैं। मनुष्य का पर्यायवाची क्या दिखा मुझे? मानव। मानव मनुष्य का ही तो पर्यायवाची है। तो मैंने लिखा मा न व, मानव। अगला देखते हैं। घर का पर्यायवाची शब्द डैश भी है। घर को हम और क्या बोलते हैं? ग्रह बोलते हैं। तो मैंने क्या लिखा? ग्रह। ठीक है, ग्रह किसको बोलते हैं हम? घर को बोलते हैं। अगला देखते हैं, पानी को हम डैश भी कह सकते हैं। पानी को और क्या कहते हैं? जल बोलते हैं ना, जल ही जीवन है। तो पानी को हमने और क्या कहा? ज ल, जल। ठीक है, तो ये हुआ हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें यहाँ पे भी मार्क कर देते हैं। जननी हमारा फ़र्स्ट था, ईश्वर हमारा दूसरा था, मनुष्य को हमने कहा मानव, और घर को हमने कहा ग्रह, और जल ही हमारा क्या था? पानी। पानी को हमने क्या कहा? जल कहा। तो ये हुए हमारे सही शब्द छांट कर हमने पर्यायवाची शब्दों को भर दिया। अब क्या है प्रश्न संख्या छह, इसमें हमें क्या करना है? सही पर्यायवाची शब्द छांट कर लिखिए। तो यहाँ पे पर्यायवाची शब्द दिए हुए हैं और कुछ शब्द दिए हुए हैं, तो इसका पर्यायवाची दो शब्द मिलेंगे हमें, वो यहाँ से छांटने और यहाँ लिखने हैं। तो हम छाटेंगे कब? जब हमें पता होगा कि किसका पर्यायवाची होता क्या है। अब मैंने कृष्ण लिख दिया, पर मुझे यही नहीं पता कि कृष्ण का पर्यायवाची शब्द गोपाल है या नरेश है या नभ है, तो मैं कैसे बताऊँगी, है ना? तो पहले क्या करना पड़ेगा? याद करना पड़ेगा। अब जिस बच्चे को पता है वो तो एकदम देखते ही कहेगा कि कृष्ण को एक तो हमने गोपाल कह दिया, ठीक है, गोपाल या फिर कन्हैया कह दिया, ठीक है। तो कृष्ण क्या हो गया? गोपाल, कन्हैया। और इसके साथ में और क्या बोल देते हैं हम कृष्ण को? कान्हा बोल देते हैं, माधव बोल देते हैं, ठीक है, हमने माधव भी पढ़ा था, ठीक है। तो कृष्ण के लिए मैंने एक तो लिखा गोपाल, पा ल, गोपाल। और दूसरा क्या हो गया? कन्हैया। क न ह या, कन्हैया। ठीक है? आकाश। आकाश क्या होता है? देखो, एक तो मिला मुझे नभ। आसमान भी होता है आकाश। और यहाँ ढूंढते हैं, गगन दिखा मुझे। तो आकाश क्या हो जाएगा? ग ग, न, गगन। ठीक है? आगे है रात। अब रात को और क्या बोल सकते हैं हम? रात को देखो, एक तो मुझे दिखा रात्रि तो मैंने लिख दिया रात्रि रात्रि, ठीक है? और हम रात्रि को क्या बोल सकते हैं? रजनी। रजनी भी तो क्या होती है? रात तो र, ज, नी, रजनी, ठीक है? राजा राजा हमने शुरू में पढ़ा था। राजा को हमने क्या बोला? एक तो नरेश बोला था, ठीक है? तो ये लिखा न रे श, नरेश। और दूसरा हमने बोला भूपति तो ये हुआ भूपति भूपति, ठीक है? तो देखो इसी के साथ हमारा पाठ नंबर दस, ठीक है? ये भी हमने पूरा कर लिया है। तो अब आपका होमवर्क क्या रहेगा आपको पता ही होगा। अपनी नोटबुक में ये क्वेश्चन आंसर करेंगे सारे और साथ में लर्न भी करेंगे। लर्न करने का तो देखो चार पाँच दिन आपके पास थे तो मुझे लगता है सभी बच्चों को लर्न हो गए होंगे, पर जिनको लर्न हो भी गए हैं वो भी दोबारा करेंगे और जिनको नहीं हुए हैं वो अब कर लेंगे, पर छोड़ना नहीं है, इसके बाद डिले मत करना, अभी कर लेना, ठीक है ना। अभी साथ के साथ आप नोटबुक में डेट टाइम मेंशन करेंगे और सारे क्वेश्चन आंसर नोट डाउन करेंगे और साथ में उन्हें लर्न करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम कल डिस्कस करेंगे पाठ संख्या ग्यारह, क्या है? विलोम शब्द। विलोम शब्द क्या होते हैं कल देखते हैं। तो अभी के लिए आप अपना Back Exercise कंप्लीट कीजिए पाठ दस की, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर सिक्स तक कंप्लीट करेंगे। इसके आगे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you.